अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel vlogs fusion. So जी आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ सब्जियों से बनने वाली ऐसी रेसिपी जिसकी वजह से सब्जियों का फ़ायदा दुगना हो जाएगा। एक तो ये बहुत टेस्टी होती है, बहुत जल्दी बन जाती है। मैं शेयर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ सब्जियों का अचार और ये अचार हम बनाएंगे सिरके में, क्योंकि ऑयल में समटाइम लोगों को पसंद नहीं आता क्योंकि वो कहते हैं कि फेस पर एक्नी हो जाती है या वेट गेन होता है, लेकिन इसकी वजह से आपका वेट गेन नहीं होगा, इवन के आपका वेट लूज़ होगा। वेट लूज़ में ये हेल्प करता है और आपके डाइजेशन सिस्टम को भी इम्प्रूव करता है। अगर आप ये खाने के दौरान या खाने के बाद इसको इस्तेमाल करते हैं तो ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। सो, अगर आप लोग भी एक्सपीरियंस करना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक शेयर और कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा और रेसिपी को प्रॉपरली फॉलो कीजिएगा। रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमें चाहिए, सबसे पहले यहाँ मेरे पास है सब्ज़ मिर्च और सब्ज़ मिर्च को दरमियान से कट कर लिया है, पहले धोया है सारी सब्जियों को, उसके बाद इनकी कटिंग की है। सब्ज़ मिर्च नौ से दस हैं। उसके बाद मेरे पास है शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को भी धोने के बाद स्लाइसेस में कट कर लिया, इस तरह से पोर्शंस में कट किया है। बहुत बड़े पोर्शंस कट नहीं करने और बहुत छोटे भी कट नहीं करने। एक शिमला मिर्च ली थी। उसके बाद यहाँ मेरे पास है मूली और मूलियों को अच्छे एक बड़े साइज़ में मूली ली थी और उसके बाद छीलने के बाद मूली को स्लाइसेस में कट कर लिया, फ्रेंच फ्राइज जिस तरह से कट करते हैं। तो ये सारा पोर्शन मूली का ही है दरमियान में। उसके बाद प्याज है, प्याज को छीला, धोया और उसके बाद लेयर्स अलग अलग करने के बाद इनको इस तरह से पोर्शंस में कट कर लिया है। प्याज को लच्छेदार या जिस तरह से पहले हम सब उसके लिए काटते हैं सालन के लिए, उस तरह से नहीं काटना। फिर है गाजर, गाजर को भी अच्छी तरह से धोया, छीला और फिर स्लाइसेस में कट कर लिया जिस तरह से मूली को कट किया था। और दो गाजरें ली थी मैंने। उसके बाद यह है जी खीरा, एक खीरा लिया था। आप सारी सब्जियों की क्वांटिटी अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और सब्जियां भी आप अपनी मर्ज़ी से जो सब्ज़ी चाहे आप ले सकते हैं। फिर है शलजम, शलजम को भी मैंने धोना धोया था, फिर छीला था, उसके बाद डाइस्ड कटिंग कर ली थी।
तो ये
सारी सब्जियां हैं जो कि अभी मेरे पास अवेलेबल थी और जो मुझे पसंद थी। अब आप अपनी मर्ज़ी से सब्जियों को कम ज़्यादा और जो भी सब्ज़ी आप ऐड करना चाहें, लेमन ऐड करना चाहें, बंद गोभी, फूल गोभी, जो भी ऐड करना चाहें सो आप कर सकते हैं। अब हम करेंगे नेक्स्ट प्रोसेस। अच्छा जी, अब चूल्हा बंद है और मैंने चूल्हे पर रख दी एक कढ़ाई और उसके बाद मैं डाली हूँ सिरका। ये मेरे पास अंगूरी सिरका है, ठीक है, लेकिन आपके पास कोई भी सिरका हो, वाइट vinegar हो, किसी भी कंपनी का हो, आप वो यूज़ कर सकते हैं। मैंने दो कप के बराबर सिरका डाला है। उसके बाद दो कप डाली हूँ पानी। इससे ये होगा कि सिरके जो जो खटास है, जो तेज़पन है, वो थोड़ा कम हो जाएगा। उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे एक चम्मच के बराबर चीनी। इससे थोड़ी सी मिठास आएगी और इसके अलावा ये कि सिरके को, ये अचार को महफूज करता है, अचार ख़राब होने से बच जाता है। उसके बाद एक चम्मच डाली हूँ नमक, एक चम्मच के बराबर चला गया सॉल्ट और फिर इसको करेंगे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। बहुत थोड़ा सा फ्लेम रखा है ताकि अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे सारी सब्जियां। ये देखें इस तरह से प्रॉपरली सारी सब्जियां मिक्स कर लेंगे। दो कप के बराबर हमने डाला सिरका और दो कप डाला है पानी, एक चम्मच चीनी और एक चम्मच नमक। ये अच्छी तरह से घुल गया है, सब मिक्स हो गया। अब इसके अंदर डाल दी हैं मैंने सारी सब्जियां जो हमने कट की थी, ठीक है, सारी सब्जियां डाली। अभी मैं करूँगी फ्लेम हाई ताकि जल्दी से पानी जो है वो गर्म हो जाए। आप लोग देख सकते हैं फ्लेम फुल हाई है, पानी ताकि गर्म होना शुरू हो जाए। देखिए आहिस्ता आहिस्ता जैसे ही पानी गर्म होगा, यहाँ पर जैसे ही पानी गर्म हुआ है मैंने क्या किया है, फ्लेम बहुत लो कर दिया है, कढ़ाई को ढक दिया है और सात से आठ मिनट के लिए मैं छोड़ दूँगी बहुत लो फ्लेम पर। और सात से आठ मिनट के बाद आप लोग ये देख सकते हैं कि प्रॉपरली अच्छी तरह से सब्जियाँ थोड़ी सॉफ्ट हो गई हैं, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं पकाना कि सब्जियों का क्रंच ही ख़त्म हो जाए। सही है। अब मैंने चूल्हा बंद कर दिया है और मैं इसको ठंडा होने के लिए रख दूँगी। अच्छा, जैसे ही अचार ठंडा होगा उसके बाद डाल लेंगे इनको बॉक्सेस के अंदर। आपके पास कोई भी बॉक्स हो, ग्लास का या प्लास्टिक का, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, आपका बॉक्स गीला नहीं होना चाहिए, उसके अंदर नमी नहीं होना चाहिए, वरना आपका अचार बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। इसके अलावा जब भी आप अचार को निकालें बॉक्स में तो आपका चम्मच भी पूरी तरह से ड्राई होना चाहिए। सही है। तो इन बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आपका अचार एक से दो महीने तक बिल्कुल आराम से चलेगा। सो, ये है जी आज की रेसिपी। I hope कि आपको पसंद आई होगी। आप लोग ये ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। इसके अलावा न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।